Hello students, a very good morning to one and all. जैसा कि आपने लास्ट लेक्चर में देखा, हमने ऑलमोस्ट जो जो आपका जो थर्ड सेगमेंट है उसको ये कंप्लीट हो रहा है। ओके, फर्स्ट पार्ट में था आपका that means pumps के बारे में आपने डिटेल में डिस्कस किया, उसके बाद हमने आईसी इंजन स्टार्ट किया और ऑलमोस्ट सब कुछ इसके प्रोसेस वगैरह सब कंप्लीट हो जाए हो चुके हैं। आपने डिफरेंस देख लिया दोनों में कि what is the difference between आपका S I and C I engine में क्या डिफरेंस है। Okay, two stroke and four stroke में क्या डिफरेंस है एंड कंपैरिजन कह सकते हैं। ओके, ये लास्ट टॉपिक है that is the efficiency of Otto cycle and diesel cycle. Okay, तो आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि आपका इफिशियंसी आप कैसे फाइंड आउट करेंगे आपका ऑटो साइकिल और डीजल साइकिल के लिए, ठीक है ना। तो ऑटो साइकिल आपका that means basically हम जो बात करेंगे that it is a thermodynamic cycle for S I engine. S I engine यानी पेट्रोल इंजन के लिए रहता है ये। इसमें जो बेसिकली जो जो प्रोसेस है आपका चार प्रोसेस रहते हैं मेनली, कौन कौन से आपका सक्शन, कंप्रेशन, एक्सपेंशन, एग्जॉस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे जो सक्शन होता है, देखिए यहाँ पे जो that means जो कंप्रेशन है और एक्सपेंशन है वो आपका रिवर्सिबल एडियाबैटिक कंप्रेशन होता है, जबकि जो कांस्टेंट वॉल्यूम पे आपका हीट एडिशन होता है। तो हीट का एडिशन आपका मेन फोकस रहता है। इसी कांस्टेंट वॉल्यूम के कारण से हम इसको कांस्टेंट वॉल्यूम साइकिल भी बोलते हैं। जबकि जब हम डीजल साइकिल की बात करेंगे तो वो क्या है आपका एक कांस्टेंट प्रेशर साइकिल है, क्योंकि वहाँ पे जो हीट का एडिशन होता है आपका वो कांस्टेंट प्रेशर पे होता है। जबकि जो हीट का रिजेक्शन है वो दोनों ही साइकिल में, चाहे ऑटो साइकिल हो या डीजल साइकिल है, दोनों में ही आपका कांस्टेंट वॉल्यूम पे ही हीट रिजेक्शन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा क्या लिखा हुआ है, constant volume heat addition and heat rejection at आपका कांस्टेंट वॉल्यूम, ठीक है। That means आपका एग्जॉस्ट हो चाहे कम, आपका कंबशन हो, दोनों ही आपका कांस्टेंट वॉल्यूम पे ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखें आपका ये डायग्राम दिखाया गया है ज़ीरो टू वन, देखिए पीवी डायग्राम है ये। ओके, पीवी डायग्राम में आप क्लियर कर पाएंगे कि जैसे कि प्रेशर और वॉल्यूम के, प्रेशर और वॉल्यूम के बीच में ग्राफ प्लॉट करते हैं। और आपको मैंने पहले ही बताया है कि वॉल्यूम और प्रेशर दोनों में ही आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल कौन सा होता है, वॉल्यूम होता है, क्योंकि वॉल्यूम यदि इंक्रीज या डिक्रीज करेगा तो उस पर प्रेशर आपका डिपेंड करेगा। वॉल्यूम आपका यदि कम इसको डिक्रीज करेंगे तो यानी कि क्या होगा आपका, यानी कि क्या ऑब्वियस सी बात है, जैसे कि कंप्रेस करते हैं, ठीक है ना, तो उसमें क्या वॉल्यूम डिक्रीज करते हैं, वॉल्यूम डिक्रीज करने से आपका क्या होता है, प्रेशर आपका वहाँ पे इंक्रीज करेगा। यदि वॉल्यूम आपका एक्सपेंड करेंगे, बढ़ाएंगे तो प्रेशर आपका रिलीज करेगा, डिक्रीज करेगा, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे देखिए यदि बात करूँ आपका जो जीरो टू वन होता है आपका वो क्या है आपका, वो सक्शन है। और यदि मैं पिस्टन की बात करूँ, पिस्टन यदि मान लिया दिखाया जाए तो जो वी एस है that is stroke volume या स्वेप्ट वॉल्यूम जिसे बोलते हैं, ठीक है। तो जीरो टू वन क्या है आपका, वो स्वेप्ट वॉल्यूम है या कह सकते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम है। उससे पहले जो होता है पिस्टन यहीं से मूव करता है, उसके पहले जो होता है वी सी जो दिखाया गया है वो क्लियरेंस वॉल्यूम होता है, ठीक है। तो जीरो टू वन क्या है आपका सक्शन हो रहा है, ठीक है, that means constant pressure में आपका यहाँ पे सक्शन होता है। सक्शन करेगा, चार्ज इंटेक करेगा, वॉल्यूम एक्सपेंड करेगा, तो वॉल्यूम बढ़ गया, कांस्टेंट प्रेशर में वॉल्यूम बढ़ा। फिर वन से टू है आपका कंप्रेशन है, तो मैंने बताया आपको पहले ही कि वन टू टू एडियाबैटिक कंप्रेशन होगा, एडियाबैटिक कंप्रेशन भी है और एडियाबैटिक एक्सपेंशन भी है। ओके, तो वन टू टू आपका एडियाबैटिक कंप्रेशन है, इसी प्रकार थ्री टू फोर आपका एडियाबैटिक एक्सपेंशन है। एडियाबैटिक के आपका सीन क्या होता है, पीवी की power gamma equal to C, ठीक है, ये एडियाबैटिक का रिलेशन होता है। जबकि टू टू थ्री और आपका फोर टू वन, ये दोनों ही आपका टू टू थ्री क्या है आपका हीट, आपका हीट की सप्लाई है, ठीक है, और जो फोर टू वन क्या है आपका हीट का रिजेक्शन है, ठीक है। तो मैंने बताया आपका कि कांस्टेंट वॉल्यूम पे ही हीट का आपका सप्लाई और रिजेक्शन हो रहा है। तो कांस्टेंट वॉल्यूम के लिए क्या बोलते हैं आपका, कांस्टेंट वॉल्यूम पे क्या होता है, आपने पहले पढ़ा है क्यू बराबर एम सी डेल्टा टी पढ़ा है आपने, ओके। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यदि मास आपका कांस्टेंट है तो क्या ले लिया आपका C V T three minus T T ले लिया, C V T delta T की जगह क्या हो जाएगा, हायर टेम्परेचर कौन सा है, T three minus T two, तो ये हो जाएगा हायर माइनस लोअर। सिमिलरली आपका हीट रिजेक्शन यदि निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, M C delta T again, तो कांस्टेंट वॉल्यूम के लिए स्पेसिफिक हीट क्या हो जाएगी, सी वी हो जाएगी, तो M C V T four minus T one हो जाएगा। अब यहाँ पे कुछ कंप्रे-, कुछ रेशियो हैं, जैसे कि आपका कंप्रेशन रेशियो क्या है आपका, ठीक है ना, कंप्रेशन रेशियो क्या है, थर्मल, थर्मल रेशियो क्या है, एक्सपेंशन रेशियो क्या है, ठीक है, टेम्परेचर रेशियो क्या है ड्यूरिंग कंप्रेसर और ड्यूरिंग एक्सपेंशन के लिए, ठीक है। तो कंप्रेशन रेशियो क्या होता है, वॉल्यूम, वॉल्यूम आपका आफ्टर कम, वॉल्यूम आफ्टर क्या बोलते हैं, volume before compression and volume after compression, इन दोनों का जो रेशियो होता है उसी को बोलते हैं हम लोग compression ratio. That means R K दिया हुआ है ये यहाँ पे V one by V two, generally R ले लेते हैं वैसे, यहाँ पे आर के ले लिया है। तो अब जब थर्मल इफिशियंसी निकालेंगे तो क्या होता है, that is the output upon input. तो आउटपुट हमेशा कौन सी होती है, दैट मीन्स आउटपुट आप, दैट मीन्स कितना आपने वर्क डन किया, वर्क डन यानी कि आपका क्रैंक शाफ्ट में कितनी पावर सप्लाई हुई, ठीक है ना, तो वह, वही आपका वर्क डन होता है W net upon net heat supply. तो W net upon Q S होगा, तो डब्ल्यू नेट क्या होता है, कितनी हीट सप्लाई हुई, कितना रिडक्शन हुआ, यानी कि Q S minus Q R. तो क्यू एस कितना है आपका, मैंने बताया M C V T three minus T two minus M C V T four minus T T one, ठीक है। तो एम कॉमन हो जाएगा और सी वी कॉमन हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा सब कुछ। हालांकि यहाँ पे हमने एम आपका यूनिट मास, मास लिया है, ठीक है, तो ये आपका यहाँ से सी वी कॉमन हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा, देखें T three minus T two minus T four plus T one, ठीक है ना। और नीचे भी आपका T three minus T two है, ध्यान दे जरा, इसको सेपरेट कर लेंगे, ओके। तो T three minus T two क्या हो जाएगा, by T three minus T two one हो जाएगा, तो क्या बचा आपका T four minus T one upon T three minus T two. अब यहाँ पे जो रिलेशन निकालना है आपको, देखिए आपका वन से टू क्या है आपका एडियाबैटिक कंप्रेशन है, तो कंप्रेशन के लिए क्या होता है T two by T one जब निकालेंगे यहाँ पे ना, तो वो क्या आता है आपका V one by V two की पावर गामा माइनस वन, इसको मैंने क्लास में भी डिस्कस किया था। तो ये आ जाएगा आपका V one by V two की पावर गामा माइनस वन हो जाएगा। यहाँ से आपका जो टी टू की वैल्यू निकलेगी वो क्या निकलेगी आपका टी वन इंटू जो, क्योंकि जो V one by V one by V two है that is nothing but the क्या है वो, वो आपका है, इसे हम लोग बोलते हैं क्या, कंप्रेशन रेशियो, ठीक है ना। T one T two equal to T one R K की पावर गामा माइनस वन, ठीक है।
तो सबकी वैल्यू क्या कर रहे हैं आपका टी वन के टर्म में निकाल रहे हैं। सिमिलरली इन एडियाबैटिक एक्सपेंशन में देखेंगे थ्री बाई फोर में आपका, तो टेम्परेचर रेशियो निकालेंगे तो T four by T three क्या हो जाएगा। Similarly V three by V four की पावर गामा माइनस वन और V three by V four ध्यान से देखें ग्राफ में जो we three की वैल्यू है वो किसके बराबर है, ये ग्राफ में देखें यहाँ पे we three की वैल्यू किसके बराबर है, we to के बराबर है। सिमिलरली we four की वैल्यू किसके बराबर है, we one के बराबर है। वॉल्यूम आपका we to और we three क्या है आपका सेम है और we one और we four same है। तो यहाँ पे जो आपका वैल्यू है यहाँ पुट कर सकते हैं V three by V four की जगह क्या पुट कर सकते हैं आपका, we three की जगह we to आ जाएगा, we four की जगह we one आ जाएगा। तो V two by V one की पावर गामा माइनस वन। तो यहाँ से कह सकते हैं कि टी थ्री बराबर क्या हो जाएगा, T four into R K की पावर गामा माइनस वन, क्योंकि V one by V two क्या हो जाएगा आपका गामा are के आर के हो जाएगा, तो आर की पावर गामा माइनस वन हो जाएगा। अब यहाँ पे इफिशियंसी निकाला जाए तो N that means eta thermal equal to क्या हो जाएगा, one minus same T four minus T one upon जो आप यहाँ पे जो वैल्यू आई है ना नीचे देखिए यहाँ पे क्या था, यहाँ पे T three minus T two, T three की वैल्यू और टी टू की वैल्यू दोनों की वैल्यू पुट करेंगे, टी टू की वैल्यू भी आपका टी वन के टर्म में और टी थ्री की वैल्यू भी, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, T four gamma K sorry R K की power gamma minus one minus T one R के पावर गामा माइनस वन। तो यहाँ से जब आर के की power gamma minus one common लेंगे नीचे तो यहाँ से क्या आ जाएगा, T four minus T one नीचे भी आ जाएगा, ऊपर भी T four minus T one ही है, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा। ओके, तो यहाँ से जो वर्क डन निकलेगा, यहाँ से जो वर्क डन निकलेगा आपका वो क्या हो जाएगा, that is the, आप देखिए यहाँ पे यदि आप प्रेशर रेशियो निकालते हैं, प्रेशर रेशियो क्या हो जाएगा, that means P three by P two हो जाएगा, या, या कह सकते हैं आपका P four by P one. तो P two by P one equal to P three by P four equal to V one by V two की पावर गामा, यानी कि आर की पावर गामा हो जाएगा। तो वर्क डन यदि यहाँ से निकाला जाए तो P three V three minus P P four V four divided by gamma minus one, इसी को हम लोग क्या लिख सकते हैं आपका P two V two minus P one V one divided by gamma minus one. That means क्या हो जाएगा one upon gamma minus one, P four V four आपने कॉमन ले लिया, ले लिया तो यहाँ से क्या हो जाएगा P three V three upon P four V four minus one. Similarly यहाँ भी कॉमन ले लिया पी वन we one, तो क्या हो जाएगा पी टू we to की divided by P one V one minus one. तो इस तरह से आ जाएगा one upon gamma minus one और ये पूरा टर्म आपका एज it is आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे P four, P four V one और ये जो टर्म आ जाएगा वो क्या हो जाएगा आर के की पावर गामा माइनस वन हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है ना। ओके, और यहाँ पे आपका आ जाएगा P one V one R की power gamma minus one. That means क्या हो जाएगा यहाँ से पी वन we one यदि आपने बाहर ले ले तो P one V one upon gamma minus one R P power R के गामा की power gamma minus one minus one. Okay, similarly आपका यहाँ पे कुछ नहीं किया गया है आपका, यहाँ पे दोनों टर्म में देखें आर के की power gamma minus one minus one common हो जाएगा, तो क्या बचेगा आर पी आज इसमें बच जाएगा, that mean pressure ratio ये हो जाएगा और माइनस वन। ओके, तो यानी कि जो मीन इफेक्टिव प्रेशर यदि निकालना चाहें यहाँ से, ये इसलिए किया गया है मीन इफेक्टिव प्रेशर के लिए, तो वहाँ से वर्क डन बटे स्वेप्ट वॉल्यूम कर देंगे, तो यहाँ से mean effective pressure P M भी निकाल लेंगे। ओके, क्लियर है ये यहाँ तक।
फिर से बता रहा हूँ, देखिए यहाँ मेनली जो आता है आपको वो क्या आता है, आपसे पूछा यही जाता है इफिशियंसी के लिए, मीन इफेक्टिव प्रेशर कहीं नहीं पूछते हैं, तो आपका पूरा काम यहीं तक हो जाता है। दैट मीन जो एन एथ निकाले हैं ना, सॉरी एन एथ कह रहा हूँ, ईटा, ईटा निकाले efficiency, that means one minus one by R की पावर गामा माइनस वन, यहीं तक पूछा जाता है। ये आपका एक्स्ट्रा है, यदि आप करना चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज इतना सफिशियंट है। तो ये है आपका that means efficiency of the Otto cycle. Okay, next video में हम लोग करेंगे आपका efficiency of the diesel cycle. इसमें यदि कोई डाउट हो तो बिल्कुल आप क्वेरी कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन में आप पुट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Okay, thank you, thank you so much.